भाई लोग, ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके एंटरटेनमेंट के लिए होती है, ना कि किसी की बुराई करने के लिए, इसलिए इस वीडियो को ज्यादा दिल पर ना लें। Thank you. इस सीन में दानिश की बहन जब यहाँ पर खड़ी होती है तब इसके गले में एक बड़े वाला लॉकेट होता है, लेकिन जैसे ये चलकर यहाँ पर आकर खड़ी होती है तो बड़े वाला लॉकेट इसके गले से गायब हो जाता है। रानिया जब अपने बाप के साथ यहाँ पर बैठी होती है तब इसके जख्म को गौर से देखो, ये बहुत ही शौक होता है, लेकिन जैसे रानिया चलकर रूम के अंदर आकर बैठती है तो एकदम से इसका जख्म मध्यम पता नहीं कैसे हो जाता है।
बहुत बड़ा जादू।
इस सीन में दानिश गुस्सा होकर सिंगार मेज वाले शीशे को तोड़ देता है और फिर अगले एपिसोड में जब इस सीन को दिखाते हैं तो वही सिंगार मेज वाला शीशा बिल्कुल ठीक खड़ा हुआ नजर आता है।
दोबारा जादू।
हमजा जब अस्पताल में पड़ा होता है तब यह कमीज इसके कांधे के बिल्कुल ऊपर होती है, लेकिन जैसे कैमरा थोड़ा दूर से दिखाता है तो बिना हाथ लगाए वो कमीज इसके कांधे से नीचे आ जाती है और फिर जब कैमरा जूम करके दिखाता है तो वही कमीज दोबारा इसके कांधे के ऊपर वापस आ जाती है और फिर जब कैमरा दोबारा दूर से दिखाता है तो वही कमीज दोबारा कांधे से नीचे आ जाती है।
मारो मुझे, मारो मारो, नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार मजाक।